दोस्तों, पिछले साल का बिग बिलियन डे सेल और Amazon great Indian festival sale आप लोगों को याद ही होगा, क्योंकि उस सेल में दोस्तों 2023 के सेल में बहुत ही घपलेबाजी अमेजोन ने और flipkart ने करी थी और बहुत सारे फ्रॉड दोस्तों Amazon Flipkart वाले करते हैं सेल के दौरान, कुछ सेलर्स करते हैं, कुछ ये कंपनियां करती है। तो तीन दोस्तों फ्रॉड मैं इस वीडियो में आप लोगों को एक्सप्लेन करने वाला हूँ कि कैसे आप लोगों को इन सभी फ्रॉड्स में नहीं पड़ना है और कैसे आप बच सकते हैं इन सभी फ्रॉड से। सब कुछ दोस्तों इस वीडियो में क्लियर करने की कोशिश करूंगा। अगर आप चैनल पर नए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें। इस साल के एंड तक हमें दस हज़ार सब्सक्राइबर्स पूरे करने हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करो, इस वीडियो को लाइक करें। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं दोस्तों, बिग बिलियन डे सेल और Amazon great Indian festival sale एक बहुत ही बड़ा सेल होता है, जहां पर हमें बहुत सारे ऑफर्स वगैरह मिलते हैं स्मार्टफोन्स के ऊपर। और इन सेल को दोस्तों इस सर, इस तरह से मार्केट किया जाता है कि मतलब आपको बेस्ट डील मिल रही है अपने स्मार्टफोन्स में, लेकिन एक तरह से दोस्तों आप लोगों को फंसाया जाता है। पिछले साल दोस्तों ये तो कंफर्म हो गया कि किस तरह से हमें मैनिपुलेट की जाती है, किस तरह से ऑर्डर करने के बाद भी ऑर्डर को कैंसिल किया जाता है, किस तरह से हमारी प्राइजेस को इंक्रीज कर दी जाती है, एक्सचेंज को डिसेबल कर दिया जाता है। तो उन सब के बारे में बताने वाला हूँ दोस्तों। और मैं ये भी आशा करता हूँ दोस्तों इस साल ऐसा हमारे साथ कुछ भी ना हो, क्योंकि जिस तरह के डील्स दोस्तों अमेजॉन और flipkart के ऊपर आ रहे थे, मुझे ऐसा लग रहा है दोस्तों कि जरूर से इस साल भी दोस्तों कुछ घपलेबाजी ये लोग कर सकते। तो सबसे पहले फ्रॉड की अगर बात करें दोस्तों, जो अमेजॉन के ऊपर पिछले साल हमें मिली थी आईफोन थर्टीन परचेस करते वक्त कि एक्सचेंज को इन लोगों ने डिसेबल कर दिया था। मतलब कि एक्सचेंज आप फोन को कर ही नहीं सकते थे, क्योंकि एक्सचेंज के ऊपर दोस्तों पिछले साल आईफोन थर्टीन के ऊपर बहुत ही बड़ा डिस्काउंट था, जहां पर अराउंड पांच छह हजार रुपए हमें एक्स्ट्रा कैशबैक मिल रहा था एक्सचेंज के ऊपर। तो इन लोगों ने क्या किया दोस्तों, आईफोन थर्टीन के ऊपर एक्सचेंज ही बंद कर दी थी। मैंने दोस्तों कम से कम दो घंटे ट्राई करी थी एक्सचेंज करने को, लेकिन एक्सचेंज दोस्तों अमेजॉन के ऊपर नहीं हो रहा था। और एक्सचेंज के साथ साथ दोस्तों ये लोग क्या करते हैं, pin code is unavailable for delivery कर देते हैं, जिसकी वजह से आप फ़ोन को ऑर्डर ही नहीं कर पाते अगर आपका एक्सचेंज एक्सेप्ट भी हो जाता है। तो ये दोस्तों पहला फ्रॉड है जो अमेजोन ने पिछले साल किया था। इस साल भी दोस्तों पता नहीं ये लोग क्या करेंगे। सेकंड फ्रॉड की अगर बात करें दोस्तों, एक तो सेलर इन लोगों के बहुत पता नहीं क्या होते हैं, फ़ोन ऑर्डर करने के बाद ये लोग कैंसिल कर देते हैं। flipkart के ऊपर दोस्तों पिछले साल हमें कई अनगिनत ऐसे वारदात मिले हैं, फ़ोन ऑर्डर हो गया, पेमेंट भी हमारे अकाउंट से कट गई है, लेकिन सेलर ने क्या दोस्तों एक दो दिन बाद सेलर ने ऑर्डर को कैंसिल कर दिया। और flipkart वाले क्या कहते हैं कि सेलर की तरफ से ऑर्डर कैंसिल हो गया, आपको इस प्राइस में अभी फ़ोन नहीं मिलेगा, आपको थोड़े महंगे प्राइस में फ़ोन को परचेस करना पड़ेगा। तो सेलर का भी बहाना देकर दोस्तों flipkart और अमेजोन वाले ऑर्डर को कैंसिल करते हैं। और वेबसाइट तो दोस्तों किस तरह से स्लो हो जाती है वो हमें पता ही है। और तीसरा फ्रॉड दोस्तों जो flipkart ने पिछले साल किया था वो था दोस्तों प्राइस पास का, यानी कि आपको दो तीन हज़ार देने पड़ते थे और दो तीन हज़ार में दोस्तों आप अपने फ़ोन को एक तरह से रिजर्व कर सकते थे कुछ घंटों के लिए कि उतने देर तक दोस्तों फ़ोन की प्राइसिंग नहीं बढ़ेगी, आप आराम से उस फ़ोन को परचेस कर सकते थे। लेकिन हम सभी को पता है दोस्तों कितने को या तो फ़ोन मिले ही नहीं, मिले भी तो हायर प्राइजेस में मिले और पास के साथ भी दोस्तों बहुत ही ज़्यादा छेड़छाड़ हुई, बहुत लोगों को डिडक्शन नहीं मिला पास में जो लोग ने पैसे दिए थे दो तीन हज़ार रुपये, बहुत लोगों का पास अनअवेलेबल दिखा रहा था और जब ऑर्डर उन लोगों ने करी तो हायर प्राइजेस में फ़ोन उन लोगों को मिले। तो ये तीन फ्रॉड दोस्तों इस साल सेल में मुझे लगता है कि हो सकता है या फिर ना हो तो बेहतर है। लेकिन दोस्तों पिछले साल का जो सेल था वो सबसे घटिया सेल था आज तक का। तो यही दोस्तों तीन चार फ्रॉड थे जो मैं इस वीडियो में हाईलाइट करना चाहता था कि सेल के दौरान स्पेशली जो पिछले साल सेल लगा था उसमें हमें कितनी प्रॉब्लम हुई थी, फ़ोन हमें नहीं मिले, मिले भी तो हायर प्राइजेस में मिले। और ऐसा क्यों करा जाता है दोस्तों, मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ आपको। आपने माइंडसेट बना लिया कि फ़ोन है आईफोन, मान के चलिए आपका बजट था फोर्टी थाउजेंड, आपने क्या देखा कि आईफोन फोर्टीन की price for example forty four thousand rupees है, आपका बजट है फोर्टी थाउजेंड। आपने क्या किया, एक्सटेंड करके अपना बजट फोर्टी फोर कर दिया। फिर आप देखते हैं दोस्तों कि फिफ्टी थाउजेंड में तो आईफोन फिफ्टीन मिल ही रहा है, तो आपने क्या किया और बजट स्ट्रेच करके फिफ्टी थाउजेंड तक उस बजट को कर दिया। फिर आप कोशिश करेंगे ऑर्डर करने की, ऑर्डर होगा नहीं होगा नहीं, तो आपके माइंड में दोस्तों फोर्टी थाउजेंड से बजट फिफ्टी थाउजेंड तक हो गया, आपको पता भी नहीं चला। फिर आप क्या सोचेंगे दोस्तों कि फिफ्टी थाउजेंड से पाँच हज़ार ही मुझे ज़्यादा देने पड़ रहे, छः हज़ार ही ज़्यादा देने पड़ रहे, जब दो चार घंटे तक ऑर्डर नहीं होगा तो प्राइस ऑब्वियसली इंक्रीज़ होगी। और ये दोस्तों पिछले साल से ये लोग प्राइस इंक्रीज़ कर रहे हैं, उसके पहले दोस्तों बिग बिलियन डे सेल में या फिर amazon sale में प्राइस दोस्तों फिक्स रहता था। तो आप क्या सोचोगे कि पचास हज़ार तो आपने अनकॉन्शियसली अपने माइंड में क्या बैठा लिया कि फिफ्टी थाउजेंड मेरा बजट है, तो आप देखोगे कि पाँच हज़ार छः हज़ार आपको एक्स्ट्रा देने पड़ रहे हैं क्योंकि आपसे ऑर्डर नहीं हुआ तो प्राइजेस ऑब्वियसली इंक्रीज होएगी। तो आप क्या सोचोगे दोस्तों फिफ्टी थाउजेंड से पाँच हज़ार मुझे ज़्यादा देने पड़ रहे हैं, तो अनकॉन्शियसली दोस्तों फोर्टी थाउजेंड का बजट आपने पंद्रह हज़ार तक एक्सटेंड कर दिया। तो इससे दोस्तों ब्रांड्स का ही फ़ायदा है। और ये सब दोस्तों ये लोग इसलिए करते हैं ताकि इस सेल में ये लोग हाइप बना दे कि इतने कम प्राइसेस में फ़ोन मिल रही है और अंत में दोस्तों आपको हायर प्राइसेस में फ़ोन सेल करे। तो इस साल के सेल में दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि flipkart और अमेजोन ऐसे कुछ भी अतरंगी पैतरे ना आजमाए। फोर्टी थाउजेंड का फ़ोन है तो उसे फोर्टी थाउजेंड में ही सेल करें, ना कि पाँच छः हज़ार वो लोग प्राइस इंक्रीज़ करके बेचे। तो देखते हैं दोस्तों flipkart और अमेज़न के सेल में इस साल क्या होता है। आप भी दोस्तों अगर आपको शॉपिंग करनी है तो ज़रूर से करिएगा। सेल के दौरान बहुत अच्छे अच्छे प्राइजेस में हमें फ़ोन मिलने वाले हैं और आप क्या फ़ोन परचेस करना चाहते हैं ज़रूर से मुझे कमेंट में बताइएगा। आई होप कि दोस्तों वीडियो आप लोगों को इन्फॉर्मेटिव लगे हो। अगर चैनल पर नहीं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें। अगली वीडियो में तो जय हिंद, वंदे मातरम।